नमस्का दोस्तों, स्वागत आप सभी का एक बाद फिर से आज की बड़ी खबरों में मुख्य समाचारों में आप तक पहुंचाएंगे देश दुनिया की ताजा बड़ी खबरे मुख्य समाचार इस वीडियो में जहां पर हर्याणा विधान सवा चुनाओ जम्मु कश्मीर बड़ी खबरे सामिल की गई है राहूल गाली के रत सहत्रा को लेकर आ रही है बड़ी अपडेट इस खबर को भी इसी वीडियो में आगे जानेंगे और भी मुख्य समाचारों को जानने के लिए आप लोग बने रहे हैं दोस्तों आप भी मानते हैं हर्याणा में कॉंग्रेस बढ़त बना रही है तो एक लाइक वीडियो को जरूर कीजेगा कमेंट बॉक्स में जरूर लिख दीजेगा जय हिंद जय भारत यहां दोस्तों विदान सबाद चुनाओ की तैयारी जोड़ोपा है हर्याणा में पांच दिन ही बचे हैं सेस्ट बोटिंग होने में दोस्तो आपको बताते चलें सभी राशनीतिक पार्टी चुनाओ पर चार्ट जोड़ों से कर रही है बीजेपीवी जवर दस तरीके से चुनावी मैदान में है तो कांगेस भी टकर देती दिख रही है इसी बीच एबियम का मुद्दा एक बार फिल से उठा है क्या कुछ ने बार यह जिन्हों ने इस्तिफा दिया अबीबीन के मुद्द पार आपको बताएं का बिरोद किया अन्हों ओने आपको बताते चलें पहले एपी ड़न का बटन दवाने से बोट सीधा कंट्रोल इनिट में जाते था और आप बीच में बीवी पैट आ गया है दोस्तों उनका कहना है कि बीवी पैट में ही बोटों की हेरा फेरी होती है जब से बीवी पैट आया है ये हेरा फेरी और बढ़ गई है कई संस्थाइं बुद्धी जीवी वकील इवियम को बैन कहने के लिए आवाज उठा रहे अब भी दोस्तों यहां तक कि इमांदार अफसर्वी स् यहां पर 25 पूरे मामले को लगातार उठा रहे हैं कि आखेर चुनाओ आयोग इरियम को लेकर अपनी रुक क्यों नहीं स्पष्ट करता है क्या कुछ दबाव है चुनाओ आयोग पर दूसरी तराफ राहूल गांदी जोरदार तरीके से हर्याणा में बीजेपी पर हमलावर दिखाई दिये दोस्तों हर्याणा में छोटी छोटी पार्टियां है इन सब का रिमोट बीजेपी के पास है दोस्तों बहुत से छेत्रिये दल है छोटी पार्टियां है बागी नेताओं अपनी पार्टियां मना ली है और वहाँ बोट काटने का काम कर रहे हैं कहना है राह ने मंच पा सेलजा भूपेंद हुद्दा का हाथ मिलाया जी यहां दोस्तों आपको बताते चलें एक साथ एक मंच पे दिखाई दी है कॉंगेस की एक ता सेलजा कुमाई जो संसद है कॉंगेस की उनको लेका खबले उड़ाई जा रही थी वहां नाराज हैं कॉंगेस मैदान में बनी हैं दोस्तों आपको बताते चलें हर्याणा में राहूल गांदी का रोड सो शुरू हो चुका है अंबाला में गाड़ी में सवार होकर रैली में पहुंचे प्रेंका गांदी और राहूल गांदी लोगों में राहूल गांदी को देखने के लिए जौदा उ दी राहुल बोले मेरा लच्छ है जितना पैसा उन्होंने अपने मित्रों को दिया उतना पैसा महिंदुस्तान के गरीबों सोसितों और वन्चितों को दूँगा दोस्तों राहुल अर्यादि में एक बाव फिर से Congress को यहां पर सक्ता में लाने के लिए पूरा दम दिखाते दीख रहे हैं हरद के दसक कांत करने क्लिए Congress पूरी सक्ति के साथ एक जूठ है संगठित है समर्पित है कहना है राहू गानली का अप प्रदेस के 36 विरादरियों की सरकार बनेगी सब के हिसी सरकार लगी हर याड़ा में कंगेस की आंदीर रहा रही है अब हात बदले का हालाँ का ना है राहूल गानी का दोस्तों इन तमाम बातों से राहूल गानी की आप इस सहमत है समाथन करते हैं इन बातों का तो एक लाइक वीडियो को जरूर कीजेगा अपना समयतन दर्च करवाईएगा आगली अपडेट की और बढ़ते हैं मिलावटी समगरी का उप्योग प्रसाद में नहीं हुआ तिरुपदी प्रसाद विवाद पा सुप्रीम कोट ने कहा जिया दोस्तों आपको बताते चलें प्रसाद में मिलावट की खावार को लेका काफी हो हांगा वो मच्चा हिंदू संगठनों ने हला बोला सुप्रीम कोट ने सियम नाइडू को सवाल खड़े किया इस समय की ताजा बड़ी खवा तिरुपदी प्रसाद मामले पर सुप्रीम कोट ने उठाए सवाल तिरुपदी लड़ू मामले में सियम नाइडू को सुप्रीम कोट ने लगाई फटकार कहा भगवान को राजनीत से दूर रखें दोस्तो सुप्रेम कोट ने आंद्र के सियाम और बीजेपी के मुक्य सायोगी पाड़ी टीडीपी प्रमोक चंद्रवावु नाइडू को जम के फटका लगाई और कहा कि जुलाई में आई रिपोर्ट पर दो महीने बाद बयान आखिर क्यूं दिया सुप्रे को राजनीती में सामिल ना करें दूर रखें बड़ी खबर दोस्तों अभी सामने निकल के आ रही है क्या एक एक करके प्यामोदी का साथ छोड़ रहे हैं बीजेपी ने ता पिछले साल मद्देश विधान सवाचुनाओं में सिवराज संग चौहां करें तो तुम्हें भा कि प्यमदी ने उनको संतुष्ट अश्थान्द करने केविनेट कैसी मंत्री तो गना दिया परन्तु सब जानते हैं मोदी सेखा में किसी मंत्री की क्या कुछ हैसियत होती है क्या नहीं और सारे फैसले प्यमों से ही होते हैं जब से भाजपार ध्यश्पत के लिए जंग ते से दूरहें को कंजोर सिथी में देखा सिवराज भी संग कि नारजगी मोल नहीं लेना चाहेंगे इसके बददें संग सिवराज को पुन्हां मुख्यमंधरी का ओफ़त देने का भी बिचार कर रहा है कि मतव बदेश कली ने पुन्हा सियंव बना दिया जाए सिब्राज उनके समयधुकों को भी मुख्यमंति पर ज्यादा मुफीद लगता है दोस्तों सही लगता है यहां पर देख सकते हैं आइसस बीजेपी में लगातार अंदूनी घमासान है यह सूत्रों ने बड़ी खबार दी यहां प्रेंका गांदी उता चुक की हरगार के नअगरिकों से बाच्पा सरकार को उखाड फेकने का का रीच करने का अगरह किया उन्होंने और उप लगाया किया previous स्रकार की योग घाया की अच्छा कर रही देश के गौरब की रच्छा में हर्याणा के किसानों स्रानिकों अथिलीटों की बृता कुछ आगर करते हुए उन्होंने भाश्पा के एक दसक लंबे सासन से राज्जी के निवासियों के मिलने वाले लावों पर सवाल उठाया है प्रियंका गांधी ने यहाँ पर इसारों इसारों में पीम मोधी को भी निशाने पे लिया बे रोजगारी को एक एहम मुद्धा बताया हर्याना के लिए और मौजूदा सरकाथ द्वारा रोजगार की उपलब्द अफसर महीं करा है जाने को लेकर भी यहाँ पर दोस्तों ज सांगे सनेता प्रेंका गांधी यह थी बड़ी खबर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा आपने सभी दोस्तों में आप सभी का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद जय हिंद